Radio KGMU Goonj 89.6 FM.
89.6 MHz की फ्रीक्वेंसी को ट्यून इन किया आपने किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी के अपने radio station KGMU Goonj पर। मैं हूं आपके साथ में आरजे शिवा लेकर के शो शाम शानदार। हर शाम आपसे छः से नौ मुलाकात होती है और काफ़ी सारी बातें करते हैं अपन लोग, शहर से रिलेटेड, आपसे रिलेटेड, डेली लाइफ से रिलेटेड। सारी दिन भर की थकान दूर होती है और बहुत सारा यहाँ पर एक दूसरे के साथ फन भी करते हैं और बहुत सारी information भी आपके लिए लेकर के आते हैं। और इसी बीच में हमारे शो की जो यूएसपी है, यानी कि जिसे कहते हैं कि सबसे मूल्यवान चीज़, वो है हेल्थ सेगमेंट। और इसी हेल्थ सेगमेंट में आज हमारे साथ में Dr. Atin Singhai सर हैं। सर सब सबसे पहले आपका वेलकम करेंगे स्टूडियो में।
धन्यवाद।
सबसे पहला जो काम होता है अगर किसी तरीके की भी बीमारी हो इंसान को, तो डॉक्टर्स देखा जाता है यूजुअली किसी ना किसी तरीके का checkup लिखते हैं कि checkup करवा लो जा करके, जांच करवा लो जा करके, क्योंकि checkup से ही सारी चीज़ें पता चलती हैं। तो ये जो checkup है, इसके बारे में लोगों को हम लोग आज शायद जानकारी देने वाले हैं।
checkup किसी भी बीमारी के पूर्ण निदान के लिए, पूर्ण वर्कअप के लिए अत्यंत आवश्यक है। और checkup के लिए जनरली सैंपलिंग करी जाती है। सैंपलिंग कई प्रकार की होती है, वो अभी मैं आगे बताऊंगा। लेकिन सैंपलिंग क्यों इतनी महत्वपूर्ण हो जाती है ये मैं इसलिए आपको बताऊंगा, और कैसे करनी चाहिए, कहाँ करवानी चाहिए और कहाँ भेजना चाहिए, ये अत्यंत महत्वपूर्ण है। क्योंकि एक अंग्रेजी में कहावत भी है, गार्बेज इन गार्बेज आउट, अर्थात अगर इनपुट में खामी होगी तो आउटपुट या रिजल्ट भी त्रुटिपूर्ण होगा। इसलिए गुणवत्ता वाली रिपोर्ट के लिए सैंपलिंग भी उचित मापदंडों के अनुसार ही होना चाहिए।
कैसे पहचाने, क्या तरीका है सही सैंपलिंग को पहचानने का?
सही सैंपलिंग पहचानने का तरीका ये है कि पैथोलॉजी सैंपल कई प्रकार के होते हैं, जैसे ब्लड हो गया, यूरिन हो गया, टिश्यू सैंपल हो गया, एफएनएसी जिसको सुई के द्वारा जांच कहते हैं वह हो गया, कई बॉडी फ्लूइड्स होते हैं जैसे सीएसएफ हो गया या साइनोवियल फ्लूइड हो गया या आंत का फ्लूइड हो गया, पेट का फ्लूइड हो गया।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसमें हर सैंपलिंग को करने के लिए कुछ ना कुछ निर्धारित प्रोटोकॉल होते हैं, उनको पालन करना नितांत आवश्यक होता है। कुछ प्रोटोकॉल इसमें मरीज के स्तर पे फॉलो करे जाते हैं और कुछ सैंपलिंग करने वाले टेक्नीशियन के स्तर पे फॉलो करे जाते हैं।
हम्म।
उदाहरणतः अगर मैं जैसे बात करूं कि ब्लड शुगर लेवल की, तो जैसे ब्लड शुगर है, आप सभी को मालूम है या कि इसका एक फास्टिंग लेवल और एक पोस्ट प्रैंडियल लेवल यानी कि खाने के बाद जांची जाती है। तो ब्लड शुगर अगर आपको करवाना है तो आपको समय अनुसार ही ब्लड का सैंपल देना होगा। ये नहीं कि आप दिन में 12 बजे पहुंच गए या 1 बजे पहुंच गए और आप सैंपलिंग अगर देना चाह रहे हैं तो वो रिज़ल्ट कभी भी सही नहीं आएगा।
हम्म।
वैसे ही होता है हार्मोन्स के लिए। हार्मोन्स के लिए अगर आपको कोई, आपको जैसे डॉक्टर अक्सर एडवाइस कराते हैं कि आप अपना थायराइड प्रोफाइल करवा लीजिए या बोन प्रोफाइल करवा लीजिए या कई और प्रकार की हार्मोनल जांचें होती हैं।
हम्म। हम्म।
हार्मोनल जांचों के लिए जो बेस्ट सैंपल होता है वो होता है मॉर्निंग का सैंपल, फास्टिंग मॉर्निंग सैंपल जिसे कहते हैं। इसलिए अगर आप हार्मोन की जांच करवाने जा रहे हैं तो ये चीज़ दिमाग में अवश्य रखें कि आप अपना मॉर्निंग सुबह का फास्टिंग सैंपल ही दें। तो और कुछ चीज़ें और होती हैं, जैसे यूरिन का सैंपल होता है।
हम्म।
यूरिन का सैंपल में भी कहा जाता है कि जैसे फर्स्ट मॉर्निंग सैंपल और मिड कैच सैंपल एक टर्म होता है।
हम्म।
तो ये जनरली यूरिन का सैंपल तो टेक्नीशियन लेगा नहीं, वो आपको स्वयं प्राइवेट में जाके लेना होगा, तो प्राइवेट सराउंडिंग में जाके लेना होगा सैंपल को।
हम्म।
तो उसमें भी बीच की धार का सैंपल लिया जाता है, ये चीज़ आपको भी मालूम होना चाहिए, शुरुआत की धार का और अंत की धार का नहीं लेना है।
हम्म।
तो कई चीज़ें इसमें इतनी महत्वपूर्ण हो जाती हैं कि अगर आपने ये निश्चित प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करा तो आप यह उम्मीद ना लगाएं कि आपका रिपोर्ट ठीक आएगा, और अगर रिपोर्ट ठीक नहीं होगी तो निश्चित ही आपका इससे जो रोग का निदान है वो प्रभावित होगा। इसी प्रकार से जैसे मरीज़ के स्तर पे जो सावधानियां हैं, तो जो सैंपल आपका कलेक्ट कर रहा है उसके स्तर पे भी कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। खैर ये तो अलग चीज़ हो गई, वो तो बरते गई सैंपल, लेकिन जैसे जो वैक्यूटेनर्स होते हैं जिसमें ब्लड कलेक्ट करा जाता है उसमें एक निश्चित मात्रा तक ही ब्लड लेना चाहिए, उससे कम नहीं, उससे ज़्यादा नहीं। तो ये कुछ सावधानियां हैं, अगर इसको फॉलो करना बहुत आवश्यक है।
हम्म। सर, डॉक्टर्स के पास में जाते हैं, एक्सपर्ट्स के पास में जाते हैं, जाने माने डॉक्टर्स हुए, हॉस्पिटल्स हुए, वहाँ पर जाते हैं, तो वो एक मतलब इंसान का विश्वास होता है कि हाँ यहाँ जाएंगे तो सही इलाज होगा। लेकिन checkup लिखने के बाद में डॉक्टर के बाद में बहुत सारे लोग प्राइवेट जगह में चले जाते हैं सैंपल करवाने के लिए, या फिर किसी जान परिचित का है जहाँ थोड़ा कम पैसे में checkup हो जा रहा है। लोग कंपेयर करने लगते हैं पैसे से। किस तरीके की मतलब लापरवाही हो सकती है दौरान अगर कहीं चार पैसे कम में हो रहा है वहाँ जांच करवाने चले गए, क्या गलतियाँ हो सकती हैं?
नहीं, यह देखना नितांत आवश्यक है कि आप जिस भी लैब में अपना सैंपल करवाने जा रहे हो वो सैंप वो लैब क्या कुछ एक्रेडिशन है उसका। एक्रेडिशन जो हमारे सरकारी एजेंसियों द्वारा जो मापदंड हैं उसमें N A B L accreditation होता है, I S O accreditation होता है।
हम्म।
तो यह अगर लैब्स में अगर हो तो बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
और दूसरी बात यह है कि जिस भी लैब में आप जा रहे हो ये आप देख लें कि वो लैब एक रजिस्टर्ड पैथोलॉजिस्ट के द्वारा संचालित हो। आजकल आपने देखा होगा बिल्कुल कुकुर मुत्तों की तरह हर लैब गली कूचे में छोटी छोटी लैब खोल खोलाई हैं, वो जनरली टेक्नीशियन के स्तर पे संचालित होती हैं, वहाँ पे कोई प्रशिक्षित पैथोलॉजिस्ट नहीं रहता है और ऐसी लैब्स में क्वालिटी एश्योरेंस भी नहीं फॉलो करा जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हो सकता है कि वो लैब्स आपकी जांचें बहुत कम मात्रा में कर दें, बहुत कम पैसे में कर दें, लेकिन जो ये वो जांच करेंगे उसकी रिलायबिलिटी पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं करा जा सकता, क्योंकि कई बार ये लोग जांच करते ही नहीं हैं।
हम्म।
एक हमारे टर्म बड़ा प्रचलित है सिंक टेस्ट।
जी।
सिंक टेस्ट का मतलब ये होता है कि बस वो सैंपल को हाथ में लेकर और सैंपल सिंक में उसको बहा देते हैं और अपनी मनचाही रिपोर्ट थोड़ा बहुत मरीज के बारे में अता पता करके लिख देते हैं।
अरे! हम्म।
तो ये सिंक टेस्ट जनरली जो ये छोटी मोटी जो कुकुर मुत्ते वाली जो टाइप जो लैब्स उगाती हैं ये लोग, वो अक्सर वहाँ पे ऐसा होता है।
हम्म हम्म।
तो अगर आपको इन चीज़ों से बचना है तो भले ही आपको लगे कि कुछ पैसे ज़्यादा लग रहे हैं, वो पैसे ज़्यादा नहीं लग रहे हैं, वो पैसे एक्चुअली उचित पैसे लग रहे हैं। तो हमेशा आप उन्हीं लैबों की तरफ रुख करें अगर आप अपना सही रोग का निदान चाहते हैं।
सही लेबोरेटरी कहाँ है, सही पैथोलॉजिस्ट कहाँ मिलेंगे, सही जांच कहाँ होगी, इसके बारे में भी जान लिया और ये भी पता चल गया है कि गलत जगह पर जाएंगे तो फिर क्या नुकसान हो सकता है। थोड़ी सी देर में ये भी जानेंगे कि क्या सही मापदंड होते हैं, क्या निर्धारित मापदंड होते हैं सैम्पलिंग के, और इसके अलावा सैंपल के लैब ट्रांसफ़र के समय क्या सावधानियां हमें बरतनी चाहिए और भी बहुत सारी बातें। आप जब सैम्पलिंग करवाने के लिए जाते हैं या फिर अपना ब्लड टेस्ट वगैरह कोई भी टेस्ट करवाने जाते हैं आपकी बीमारी से जुड़ा हुआ, तो आपको बरतनी चाहिए। सुनने को मिलेगी आपको यहीं पर, कहीं मत जाइए, सुनते रहिए किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी का अपना radio station KGMU Goonj. Sir pathology department से स्पेशलिस्ट हैं हमारे साथ में। सर हमने जाना कि पैथोलॉजी की सही जांच किस तरीके से होती है, कहाँ पर होती है और कहाँ पर जाने से नुकसान हो सकता है और सही तरीके की सैम्पलिंग कितनी महत्वपूर्ण है, ये बातें हमने जान लिया। लेकिन सर अब ये बताइए कि सैम्पलिंग के कुछ निर्धारित मापदंड भी होते हैं क्या, कुछ क्राइटेरिया फिक्स होता है क्या?
यही जो क्राइटेरिया अभी मैंने आपको बताया था कि हर सैंपल को कलेक्ट करने का कुछ एक निर्धारित समय भी होता है।
हम्म।
खासकर जैसे अगर आप मलेरिया या फाइलेरिया के लिए अगर सैम्पलिंग करवा रहे हो, अगर मलेरिया फाइलेरिया सस्पेक्टेड है पेशेंट में, तो जनरली बुखार आने के एक या दो घंटे के अंदर अगर सैम्पलिंग लेंगे तभी आपको मैक्सिमम पॉजिटिविटी या रिजल्ट आने का उम्मीद होगा।
हम्म।
थोड़ा जब बुखार उतर जाए उसके बाद अगर आप सैम्पलिंग कर रहे हैं तो उसका कुछ मतलब नहीं रह जाता, तो एक फॉल्स आपको रिपोर्ट आएगी। वैसे मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले शुगर के लिए यूर हर बीमारी मतलब कि मैक्सिमम बीमारियों में कुछ ना कुछ अगर डॉक्टर स्पेसिफाई भी करता है इसमें कि आपको इसी समय सैंपल लेना है इसमें, तो ये चीज़ें अवश्य ध्यान में रखना चाहिए, वरना फिर लोग कहते हैं कि रिपोर्ट में तो कुछ निकला नहीं, जबकि ऐसा अगर आप सही समय पे या सही जगह से वो नहीं लेंगे तो फिर रिपोर्ट में कुछ information मिलेगी भी नहीं इसमें।
तो ऐसा हर बीमारी में ही होता है ऐसे ब्लड? हम्म। सर सैंपल करवाते टाइम कई बार लैब ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, उस दरमियान क्या सावधानियां हैं?
हाँ, लैब ट्रांसफ़र बहुत इम्पॉर्टेंट स्टेप है। ये देखना है, पहली बात तो कि ये देखना चाहिए कि जिस कंटेनर में, जिस वैक्यूटेनर में आपका सैंपल ट्रांसफ़र हो रहा हो वो लीक प्रूफ हो। आप ज़रा सा भी उसमें से सैंपल्स को बाहर नहीं निकलना चाहिए, लीक प्रूफ होना चाहिए। आपको एक टेप से उसकी जो ढक्कन होता है उसको सील अवश्य कर देना चाहिए, क्योंकि अगर अगर लीक सैंपल होगा तो उसके कंटेमिनेशन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं।
हम्म।
एक्सटर्नल कंटेमिनेशन होगा तो निश्चित ही रिपोर्ट की गुणवत्ता को वो प्रभावित करेगा।
हम्म।
दूसरी बात, कई चीज़ें और होती हैं कि आप कोल्ड चेन मेंटेन करें, कि जैसे खासकर जैसे अभी गर्मी का समय आ गया है, बाहर आप निकलते हैं तो 45-46 तक टेम्परेचर हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
ऐसे में अगर आप सैंपल लेके अपने घर में आपका सैंपल कलेक्ट हुआ है, आप लैब के साइड जा रहे हैं, पहुँचते पहुँचते एक आध घंटा लग गया, तो कई बार उस सैंपल के हिमोलाइज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं काफ़ी।
ओके।
तो हमेशा जितनी मैक्सिमम कोशिश हो जल्द से जल्द लैब में ट्रांसफ़र करें, कोल्ड चेन मेंटेन करें तो बहुत अच्छी बात है।
हम्म। हम्म।
और ख़ासकर मैं एक चीज़ और बात करूँगा कि जो हमारे यहाँ बायोप्सी की कई जांचें होती हैं, तो उसके लिए कई बार टिश्यू ब्लॉक पेशेंट से कहीं और रेफरल होता है तो टिश्यू ब्लॉक लेके जाता है।
हम्म। हम्म।
तो जो टिश्यू ब्लॉक क्योंकि वैक्स के बने रहते हैं और तो वैक्स भी वो पचपन डिग्री सेल्सियस के आसपास पिघलना शुरू हो जाता है।
हम्म। जी।
तो अगर ज़रा सा भी टेम्परेचर 45-50 तक आ रहा हो तो उसमें भी बहुत महत्वपूर्ण आपको सावधानी बरतनी है कि उसको कोल्ड चेन में मेंटेन करके रखें।
हम्म हम्म हम्म।
दूसरी बात एक और होती है कि हमेशा कोल्ड चेन भी मेंटेन करें और जहाँ तक संभव हो थोड़ा सा सैंपल को डार्क में भी रखें, क्योंकि सूर्य की रोशनी या कोई लाइट सोर्स के अगर डायरेक्ट कांटेक्ट में सैंपल रहेगा तो वो भी उसके अंदर कुछ बायोकेमिकल चेंजेस उत्पन्न कर सकता है, जिससे फाइनली आपका जो रिपोर्ट है उसकी जो वैल्यूज़ हैं वो प्रभावित हो सकती हैं।
हम्म। हम्म। सर कई सारे मेडिसिन के जो पैकेट्स होते हैं उन पे लिखा भी रहता है कि इसको अवॉइड करना है सनलाइट से और ज़्यादा टेम्परेचर से।
हाँ, निश्चित ही ऐसा भी सैम्पलिंग के लिए भी ये है।
जी सर।
आपको कोल्ड चेन भी मेंटेन करें, बहुत अच्छा, डार्क में भी रखें और लीक प्रूफ हों।
जी सर, कई जगह हमने देखा है सैंपल देते वक्त लोगों से एक बार नहीं कई बार उनसे खून निकाल लिया जाता है, दो बार तीन बार, और एक निश्चित मात्रा कितनी होती है, कितने खून में अगर सिर्फ ब्लड टेस्ट की बात करें, यूरिन टेस्ट होता है या फिर शुगर टेस्ट होता है, सब अलग अलग तरीके के होते
ये डिपेंड करता है कि मरीज़ की कितनी जांचें मांगी गई हैं, ठीक है।
हैं। ओके। हम्म।
साधारणतः अगर मरीज़ का कंप्लीट checkup हो रहा है तो 10 एम एल का सैंपल तो लेना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि उसमें उसका सीबीसी की भी जांच होगी, खून की भी जांच होगी, खून में भी कई प्रकार की जांचें होती हैं कि उसका आपका ब्लड शुगर भी होगा, उसके हार्मोन्स भी होंगे, उसके कई सीरम लिवर के और किडनी से संबंधित जांचें भी होंगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये डिपेंड करता है मरीज़ की कितनी जांचें लिखी गई हैं।
हम्म।
तो ये तो फिर आवश्यक हो जाता है, ये लेना ही पड़ेगा इसमें, क्योंकि एक बार पेशेंट अगर क्लिनिशियन के पास पहुंच गया तो उसका वो कंप्लीट वर्कअप ही करेगा।
हम्म। सर टेस्ट करवाते टाइम, जब टेस्ट करवाना हो किसी को भी, तो लैब सेलेक्ट करते टाइम क्या सावधानियाँ या फिर क्या चीज़ें बात ध्यान में रखनी चाहिए?
लैब सेलेक्ट करते समय मैंने आपको सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि वहाँ पे कोई रजिस्टर्ड पैथोलॉजिस्ट ही उसे चला रहा हो, ये चीज़ आप अवश्य ध्यान रखें।
हम्म।
कोई ये चीज़ आप बिल्कुल जांच कर लें इस चीज़ की पहले से कि वहाँ पर पैथोलॉजिस्ट आते हैं कि नहीं आते हैं। केवल टेक्नीशियन के लेवल पे तो लैब संचालित नहीं है, क्योंकि टेक्नीशियन के लैब पे अगर लैब संचालित हो रही है तो अगर कोई वैल्यू इधर उधर या कुछ वैल्यू एबनॉर्मल वैल्यू आ रही है तो वो उस चीज़ को पकड़ नहीं पाएगा।
जी। हम्म। सर ये आम इंसान को कैसे पता चलेगा कि ये टेक्नीशियन है?
उस
आजकल तो अगर मान लीजिए सफ़ेद कोट डाल लिया इंसान डॉक्टर समझेगा।
नहीं तो आप उसकी वहाँ पे अंदर जाके आप वहाँ रिसेप्शनिस्ट से बिल्कुल पता कीजिए कि यहाँ पे डॉक्टर साहब आ रहे हैं कि नहीं है, यहाँ पे कौन से डॉक्टर साहब हैं।
हम्म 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 हम्म।
अगर वो पैथोलॉजिस्ट होगा तो उसकी वहाँ पे डिग्री मेंशन होगी, उसके लैब में डिग्री का हर पूरा ब्यौरा होगा, पूरा आ, सारी उसकी जो जो विशेषताएं हैं वो भी वहाँ पे लिखी होंगी।
जी।
और अगर टेक्नीशियन होगा तो वो ये सब प्रस्तुत नहीं कर पाएगा।
डेफिनेटली।
तो इसलिए थोड़ा सा जो आ, आ, चलती हुई लैब्स हैं, जो थोड़े से जो पहले से जो स्थापित लैब हैं और विश्वसनीय हैं, आप उन्हीं में जाएं तो वो ज़्यादा बेहतर है।
हम्म, विश्वसनीय जितने भी। जी। बहुत बढ़िया सर, काफ़ी ज़रूरी information आज हमें पता चल रही है कि पैथोलॉजी में checkup करवाते टाइम आपको किन बिंदुओं को ध्यान में रखना है, क्या सावधानी आपको बरतनी है और क्या जानकारी आपको होनी चाहिए। भाई साहब मार्केट से आप कोई भी सामान खरीदने जाते हो उसको जांचते हो, परखते हो, उसके बाद में उसका पैसा देते हो और तब लेकर के जाते हो, और वो सही भी है आपके स्वास्थ्य के लिए और आपके पैसे की बचत के लिए, हर चीज़ के लिए सावधानी बहुत ज़रूरी है। लेकिन क्या आप जब जांच करवाने जाते हो किसी भी बीमारी की तो ये चीज़ें करते हो? आप सुने किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी का अपना radio station KGMU Goonj 89.6 MHz की फ्रीक्वेंसी पर। मैं हूं आपके साथ में आरजे शिवाय, लड़का शानदार शो शाम शानदार में आपके साथ में यहाँ पर होता है मौजूद। और आज हमारे बीच में हेल्थ सेगमेंट में मौजूद हैं डॉक्टर Atin Singhai, जो बहुत ज़रूरी information बता रहे हैं कि जब भी आप कभी भी जाओ या फिर आपके साथ में कोई आपके घर का परिवार या दोस्त किसी भी तरीके का टेस्ट करवाने के लिए जा रहा है, चाहे वो ब्लड checkup हो, यूरिन checkup हो, शुगर checkup हो या एक्स वाई जेड कुछ भी, तो लेबोरेटरी में क्या चीज़ें उपस्थित हैं, वहाँ पर कौन जांच कर रहा है आपकी, उसके बारे में सबसे पहले आपको awareness होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए कि सही जांच करने वाला उपस्थित है या सही तरीके से जांच आपकी हो पा रही है या नहीं हो पा रही है। और भी बहुत सारे अहम बिंदुओं पर हमने चर्चा करी है। हमने जाना है कि पैथोलॉजी जांच कितने प्रकार की होती है, पैथोलॉजी जांच के सैंपल्स क्या होते हैं, किस तरीके से जांच करी जाती है, इसके मापदंड और लैब ट्रांसफ़र के टाइम क्या कुछ सावधानियां हमें बरतनी चाहिए। सर आजकल देखा जा रहा है लेबोरेटरी टेस्ट प्रोफाइल पैकेज बहुत पढ़ने में, देखने में, सुनने में आता है, क्या है ये सर और किस तरीके की इसके बारे में जानकारी आप लोगों से साझा करेंगे?
जी हाँ, आजकल आप अक्सर अखबारों में देखते हैं कि लैब्स ऑफ़र करती हैं कि 1500, 1600 या कुछ भी रुपए में आप लोग अपना पूरा बॉडी प्रोफाइल हेल्थ checkup कराएं।
हम्म।
तो इसमें कोई ख़ास बुराई भी नहीं है, ठीक भी है, खासकर उन लोगों के लिए जो 50 की उम्र के पार हों, क्योंकि 50 की उम्र ही वो होती है कि जिसके बाद शरीर में बीमारियां प्रवेश करना शुरू कर देती हैं। तो अगर आप ये करवा सकें, लेकिन जिस तरीके से मार्केटिंग होती है ज़्यादा उसके चंगुल में ना फंसें तो बेहतर है।
हम्म।
करवाना टेस्ट ज़रूरी है, साल में एक बार करवाएं और अगर कोई ख़ास दिक्कत हो तो आप रिपीट करवा सकते हैं अलग से, लेकिन साल में एक बार करवाना ठीक है।
हम्म।
और बहुत ज़्यादा अत्यधिक टेस्ट कराने से बचें, क्योंकि वो लोग तो जो टेस्ट करवाते हैं तो उसमें तो पूरे शरीर का काफ़ी कुछ लिख देते हैं, लेकिन काफ़ी केवल कुछ बेसिक टेस्ट से ही काम चल जाता है।
हम्म।
जैसे कि आप केवल haemoglobin, kidney function test, liver function test, अपना लिपिड प्रोफाइल, थायराइड, कुछ बेसिक जांचें करवा लें वो भी बहुत है। क्योंकि अक्सर ये होता है कि शरीर में अगर कहीं भी कुछ हो रहा हो तो ये जो kidney function test, liver function test और हीमोग्लोबिन, ये भी सबसे पहले प्रभावित होना शुरू हो जाते हैं। तो अगर अगर इनमें कुछ डिरेंजमेंट आएगा तो फिर आप आगे भी इसमें दूसरे टेस्ट भी करा सकते हैं। तो ये कराना बहुत आवश्यक है और करवा भी लेना चाहिए, खासकर पचास से पार उम्र वालों को। पर बस मेरा संदेश यही है कि अत्यधिक टेस्ट कराने से बचें।
और सर इस पैकेज के पैकेज के बारे में कुछ बताना चाहेंगे कि मतलब कहीं इसका अमाउंट डिफरेंशिएशन भी होता है क्या ऐसा लाइक क्योंकि आज के टाइम में जितने भी मैंने टेस्ट देखे बहुत सारे जैसे आपने कहा कुकुरमुत्ता टाइप लेबोरेटरी बन गई हैं तो उनके चार्जेस बहुत हाई रहते हैं।
हाँ हाँ। हाँ, तो मैं वो तो चार्जेस, वो तो फुल चार्जेस लेते हैं, कंसेशन वंसेशन तो काम की गारंटी नहीं है।
हम्म। और काम की गारंटी नहीं है।
इसलिए मैं वही कह रहा हूँ कि आप विश्वसनीय लैब पर ही जाएं तो कम से कम आपको ये संतुष्टि रहेगी कि आपकी जांच सही तरीके से हुई है और आपके हाथ में सही रिपोर्ट आई है।
हम्म। सर जांच की बात हो रही है आज, कई लोग घर पर ही कई तरीके की जांच करते हैं, जैसे ब्लड प्रेशर की जांच हुई, तो उनको भी किसी कुछ सावधानियां बरतने की ज़रूरत है क्या?
बिल्कुल, जैसे ब्लड प्रेशर की अगर जांच भी होती है तो ब्लड प्रेशर जांचने का भी एक तरीका होता है।
जी।
ये नहीं कि आप खड़े खड़े आपने जांच लिया, आपने खड़े हैं और आपने मेज पे आपने ब्लड प्रेशर मॉनिटर रख के जांच लिया, तो इसमें भी आपका फॉल्स वैल्यू आएगी इसमें।
हम्म।
तो हर जगह आप बिल्कुल सही नहीं हो सकते अगर आप घर में भी वो जांच कर रहे हो।
हम्म।
तो अगर आपको हर चीज़ का अगर प्रॉपर प्रोटोकॉल मालूम है कि कैसे ये जांच करनी है, कैसे उसे इंटरप्रिटेट करना है, तो तो ठीक है। अगर आपको ज़रा से भी कुछ संदेह है, ज़रा कुछ डाउट है, तो निश्चित ही जो प्रोफेशनल हैं आप उनके कांटेक्ट में जाइए।
Okay, great great information from you sir. और बहुत सारी ज़्यादा जानकारी आप लोगों को भी मिली होगी श्रोताओं, मेरे ख्याल से सुनने वाले। आपके अगर कुछ सवाल हैं, आपके मन में कुछ दुविधा है, कुछ भी है जो आपके मन में आ रहा है जो आप पूछना चाहते हैं हमारे डॉक्टर साहब से, तो अपने सवाल लिखिए हमें फटाफट से। हमारा इंस्टाग्राम हैंडल है at the rate K G M U Goonj, वहाँ पर भी आप मैसेज कर सकते हैं, ईमेल भी कर सकते हैं F M at the rate K G M C India dot E D U, और साथ ही साथ में हम तक पहुँच भी सकते हैं। हमारा पता है Sitapur road, opposite Buddha park scientific convention centre, पूरा नाम Atal Bihari Vajpayee scientific convention centre, second floor पर हमारा ऑफिस है। आप रीच कर सकते हैं अपने सवालों के साथ में। आपको जो जानकारी चाहिए हमारे स्पेशलिस्ट ज़रूर आप तक पहुंचाएंगे। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ तक आए। मैसेज क्या देना चाहेंगे लोगों को?
मैं बस यही मैसेज कहना चाहूँगा कि एक सफल और संतुष्ट जीवन जीने के लिए निरोगी काया होना बहुत आवश्यक है और निरोगी काया तभी हो सकती है जब आप अपना खान पान संतुलित रखें, व्यसनों से दूर रहें और तनाव रहित रहें। तो इन तीन बिंदुओं पर ज़रूर ध्यान रखें। और जो कि मैंने अभी आपको जो चीज़ें बताई कि अगर मान लीजिए अगर आपको कभी ज़रूरत पड़ रही है कोई आपकी पैथोलॉजी जांच कराने की, तो उसमें भी आप विश्वसनीयता को सबसे इम्पोर्टेंट प्लेस दें, तभी आप एक सही रिपोर्ट के द्वारा और अपना सही रोग का निदान पा पाएंगे।
अत्यंत हर्ष और गर्व की बात है कि रेडियो KGMU Goonj आप हमारी फ्रीक्वेंसी 89.6 मेगाहर्ट्ज पर तो सुन ही सकते हैं, साथ ही विश्व के किसी भी कोने में सुन सकते हैं हमारे KGMU Goonj के एप्लीकेशन के साथ, जो अब एंड्रॉइड और आईओएस दोनों पर मौजूद है। एंड्रॉइड यूजर्स हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर पर और आईओएस यूजर्स ऐप स्टोर पर जाकर टाइप करें KGMU Goonj और डाउनलोड करें जानकारी और मनोरंजन से भरपूर हम सबका अपना radio station radio KGMU Goonj 89.6 FM।
Radio KGMU Goonj 89.6 FM.